नमस्कार दोस्तों, MPOnline CSC business training के इस चैनल पे आप सभी का स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से हम आपको एमपी ऑनलाइन और सीएससी से संबंधित जानकारी देते हैं, साथ ही साथ gds से रिलेटेड जानकारी भी आपको इस चैनल के माध्यम से लगातार प्राप्त हो रही है। और यदि आप कंप्यूटर सर्टिफिकेट लेना चाहते हैं gds के लिए, gds के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो वो सर्टिफिकेट भी हमारी संस्था के माध्यम से आपको ऑनलाइन प्रोवाइड किया जाता है। उसके लिए आपको ऐप डाउनलोड करना है, Computer Gyan Kendra, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है, वहां से जाकर आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। आज के वीडियो में जानकारी देने आया हूं, दो चीजें अपन आज बात करेंगे। सबसे पहले ये जो इंपॉर्टेंट न्यूज है वो ये कि अभी आप देख पा रहे हैं यहां पर आठ सर्किल के रिजल्ट आ चुके हैं। इंडिया पोस्ट की जो वेबसाइट है उसके माध्यम से जो gds के फॉर्म अभी भरे गए थे उसमें आज अभी थोड़ी देर पहले यहां पर चेक किया गया तो आठ सर्किल यानी कि आसाम का और उत्तराखंड का तो ऑलरेडी आ चुका था एक दो दिन पहले। उसके बाद अभी छत्तीसगढ़, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, नॉर्थ ईस्टर्न, उड़ीसा और पंजाब, इनके भी रिजल्ट यानी कि मेरिट लिस्ट आ चुकी है और इनमें से किसी भी मेरिट लिस्ट में परसेंटेज कहीं पर भी नहीं दिए गए हैं। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि परसेंटेज आपको इस बार नहीं दिए गए हैं, जिससे आप कट ऑफ को काउंट या कैलकुलेट नहीं कर पाएंगे। तो यहां पर आठ सर्कल के रिजल्ट आ चुके हैं। अभी आपका अगला स्टेप होगा डीवी यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका अगला स्टेप होगा जो कि होने वाला है। एक यहां पर सवाल मुझे आ, कमेंट के माध्यम से ही आ रहा था कि एक उनको फोन आया होगा आ, किसी का, बोले कि पोस्ट ऑफिस की तरफ से उनको फोन आया करके, और वो उनसे व्हाट्सएप पे सारे डॉक्यूमेंट वगैरह मंगा रहे थे। तो उनका ये सवाल था कि सर क्या ये सही है, कहीं ये ऐसा कोई फ्रॉड तो नहीं है कि उनसे व्हाट्सएप पे डॉक्यूमेंट मंगाए जा रहे हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो इससे संबंधित सबको मैं जानकारी दूंगा कि भैया किसी भी प्रकार का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इस प्रकार से व्हाट्सएप में नहीं होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पोस्ट ऑफिस में ही होगा। उसके लिए एक इंटीमेशन लेटर आपके पास आएगा, एसएमएस के माध्यम से जानकारी आएगी, आपके पास लेटर भी आएगा। और उसके अलावा आपका जो डीवी होगा वो आपके जो भी आपका एरिया पड़ता है उसके हेड ऑफिस में होता है, ठीक है, मुख्य रूप से हेड ऑफिस में होता है। हेड ऑफिस में जाएंगे तो वहां पर जो उनका अधिकारी होते हैं वो अधिकारी बैठ के आपका डीवी लेते हैं। डीवी लेने का मतलब आपके सारे डॉक्यूमेंट को चेक किया जाता है। चेक करने के बाद वो आपसे जानकारी करेंगे, आपसे बातें करेंगे, आपसे कुछ सवाल पूछेंगे, ये सारी प्रोसेस होगी। और उसके बाद आपको एक लेटर दिया जाएगा जिसमें आपका मेडिकल वगैरह सब आपको लगा के सबमिट करना पड़ता है। तो वो सारी प्रोसेस होती है, प्रोसेस ऑफिशियली प्रोसेस आप बोल सकते हैं कि ऑफिशियली वो प्रोसेस होती है। तो किसी भी प्रकार से अगर आउट ऑफ द वे अगर कॉल आता है, कोई जानकारी ऐसे मांगता है, तो ये अनऑफिशियली आप इस प्रकार से जानकारी किसी को ना दें, ठीक है। पहला तो ये। अब मैं आ, वीडियो में आगे आपको कुछ कमेंट्स जो हमारे चैनल पे आए हुए हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है रिलेटेड टू gds, वो मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा। और ये सारे कमेंट मैंने ओपन करके रखे हैं और अभी लाइव आपके सामने सारे कमेंट पढ़ता जाऊंगा और जो भी रिप्लाई होगा वो मैं आपको यहाँ पर उसकी जानकारी देता जाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर एक सवाल आया है शाहिद आरिफ अली का, सर मेरे पास ई पैन कार्ड है, उसमें फादर नेम और सिग्नेचर नहीं है, क्या वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में वैलिड रहेगा? अगर नहीं तो क्या करूं? बिल्कुल वैलिड रहेगा। देखो शाहिद भाई, पैन कार्ड उतना इंपॉर्टेंट नहीं, पैन कार्ड नंबर अगर आपके पास है, पैन कार्ड आपने आपका बन चुका है, ई पैन कार्ड है आपके पास तो चल जाएगा वो, उससे कोई इशू नहीं है। मेन होता है gds के लिए आपकी टेंथ की मार्कशीट आपके पास जो है वो ओरिजिनल आपके पास होनी चाहिए, यानी कि आपका जो एजुकेशनल का सर्टिफिकेट्स हैं, एजुकेशनल के जो भी सर्टिफिकेट्स हैं, दसवीं है, बारहवीं है, कास्ट है, मूल निवासी है, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो डॉक्यूमेंट है वो आपके पास होने चाहिए। पैन कार्ड, आधार कार्ड आपका ई वाला भी चल जाएगा, मतलब e PAN card, e Aadhaar card, ये सारी चीज़ें चल जाएंगी। और अगर मान लो इनकेस आपके पास डॉक्यूमेंट में कोई कमी भी है तो उसमें घबराने की बात नहीं है, आपको वहां पर समय भी दिया जाता है, ठीक है। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट कोई कम है तो आपको वहां पर समय भी दिया जाता है कि आप ये डॉक्यूमेंट लाके वहां पर सबमिट करें या जानकारी उनको दें, ठीक है। बिहार का रिजल्ट कब आएगा सर? अगला कमेंट है, बिहार का रिजल्ट कब आएगा सर? तो यहाँ पर अभी I think Bihar का नहीं आया है, बाकी आठ स्टेट का आ गया है। तो सबके इस बार तो बहुत जल्दी आ रहा है, बहुत जल्दी इसका भी आएगा, बिहार का भी आएगा। मेरे gds के एप्लीकेशन में एक सब्जेक्ट के मार्क्स एक्सचेंज हो गए हैं, बट टोटल मार्क्स करेक्ट है, वेरिफिकेशन में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी? अब विनय भाई, ये चीज़ जो है ये आपको जब वेरिफिकेशन होगा तभी जानकारी लग पाएगी, मेरे हिसाब से तो नहीं आना चाहिए, छोटी सी मिस्टेक है। परसेंटेज अगर आपके वही हैं तो परसेंटेज के हिसाब से जो भी आपका लिस्ट बनी है वो आपकी मतलब वैलिड बनी है, तो मेरे हिसाब से तो नहीं आनी चाहिए। लेकिन बाकी आपको वहाँ पर जब आपका डीवी होगा तब आपको जानकारी लगी। ट्रिपल सी चलेगा, बिल्कुल चलेगा, ट्रिपल सी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। झारखंड का रिजल्ट कब आएगा? यार रिजल्ट की जानकारी तो मैं नहीं दे पाऊंगा, क्योंकि रिजल्ट यहाँ पर देखिए ये आता जा रहा है ना, जिसका भी है अभी आता जा रहा है सर्कल का, बहुत जल्द आएगा, लेकिन इस बार जल्द आएगा, इस बार लेट नहीं हो रहा है, ठीक है। हेलो सर, मैं फिजिकली हैंडीकैप्ड हूँ, M D I D multiple category का, और मैं आ, मेरी टेंथ में 66% है और अभी तक हमारी कैटेगरी का फॉर्म चालू है, तो क्या मेरा पोस्ट ऑफिस gds में हो सकता है मेरी कैटेगरी में? जी वी जो भी हैं, आपने जो कमेंट किया है उसके हिसाब से मैं आपको रिप्लाई दे दूँ। जैसे मैंने पहले भी कई वीडियोस में ऑलरेडी बताया है कि परसेंटेज ठीक है मायने रखते हैं, 90 प्लस वालों का हो रहा है, लेकिन आप बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे फैक्टर होते हैं जो डिपेंड करते हैं, जिस पे आपका सिलेक्शन डिपेंड करता है कि आपने किस प्रेफरेंस के लिए फॉर्म भरा है, जिस प्रेफरेंस में आपने भरा है उस प्रेफरेंस में और लोगों ने जिनने भरा है उनकी क्या परसेंटेज है, आपकी कैटेगरी क्या है, उस प्रेफरेंस में कितनी नंबर ऑफ पोस्ट है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती है जो ये सब चीज़ें मिलती हैं उसके बाद आपका सिलेक्शन होता है। किसी सिर्फ अगर आप बात करें कि सिर्फ टेंथ बेस के परसेंटेज पर अगर सिलेक्शन की बात करें तो सिर्फ वो नहीं है, उसके अलावा और भी बहुत सारे फैक्टर होते हैं जो सिलेक्शन के लिए आपके इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो सिलेक्शन होगा नहीं होगा वो सेकंड चीज़ है, आपको फॉर्म जरूर भरना है, फॉर्म आप भर दीजिएगा, अगर हो सका आपकी कैटेगरी में तो सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगला जो सवाल है वो है दीपक कुमार का, सर मैं हरियाणा से हूँ, मेरे पास आज एक कॉलेज जी, इसी के बारे में मैंने आपको जानकारी दी थी कि इनका एक ये जो मैसेज आया था और इस मैसेज का मैंने दीपक भाई का रिप्लाई भी मैंने इनको दिया था, इनका शायद एक जगह और कहीं पर भी मैसेज होगा। अच्छा, आई हैव नॉट रिस्पॉन्डेड वाले अभी दिख रहे थे, रिस्पॉन्डेड वाले भी अगर मैं आपको दिखाऊंगा तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये देखिए पचपन सेकेंड पहले, अभी जस्ट अभी पचपन सेकेंड पहले आया है। हाय सर, मैं महाराष्ट्र से हूँ, मैंने टेंथ में आईसीटी सब्जेक्ट पढ़ा था, तो वो चलेगा क्या कंप्यूटर सर्टिफिकेट? बिल्कुल चल जाएगा सर, अलग से आपको कंप्यूटर सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है। जिसको फाइनल कंप्यूटर फिलहाल कंप्यूटर सर्टि-, कंप्यूटर का सर्टिफिकेट की जरूरत हो वो कैसे ले सकता है, उसके लिए आशीष जी आपको ऐप डाउनलोड करना है Computer Gyan Kendra, बाकी जानकारी हम आपको चैट में दे देंगे। रिजल्ट आ गया है बाकी का, जी बिल्कुल, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, है ना। और इसके बाद ई पेन वाला है, यहाँ पर मैं दीपक का जो एक कमेंट है वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर देखिए, इन्होंने पूछा था डीवी में ट्रिपल सी का चल जाएगा, मैंने कहा था बिल्कुल चल जाएगा, ट्रिपल सी चल जाएगा। पंकज, पंकज एस परिहार, इनका था सर मैंने आपके इंस्टीट्यूट से 10 जून से अप्लाई किया हुआ बट अभी मुझे सर्टिफिकेट नहीं मिला, ये इनका एक इशू आ रहा था। इसका इशू मैंने यहाँ पर देखो आप, ये पूरी चैट हुई है और ये रिसॉल्व हुआ है और एट लास्ट यहाँ पर मैंने उसका ट्रैकिंग आईडी भी उसको प्रोवाइड करवा दिया है, ठीक है। इसके अलावा ये है दीपक, और इनका ये सवाल था, फिर मैंने इनको यहाँ पर रिप्लाई भी किया है, सारी जानकारी इनको दी, दी है इसके बारे में। तो वही चीज़ मैं आपसे भी कहूँगा कि किसी भी प्रकार का आप, अगर आपको अनऑफिशियली फ़ोन आता है या इस प्रकार से कोई जानकारी आती है तो आप उसका रिस्पॉन्स ना करें, या फिर आप जाकर जो पोस्ट ऑफिस है वहीं पर जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएं आप, ठीक है। तो इन्होंने भी लास्ट में यहाँ पर कहा है, ये मैंने नहीं पढ़ा था, okay sir thank you so much, डरा रहे थे कि फॉर्म में एरर है, हम वेरीफाई करेंगे अदरवाइज रिजेक्ट हो जाएगा, इसलिए पूछा सर। ओके, हरियाणा से मेरे पास टेक्स्ट मैसेज आया है वेरिफिकेशन के लिए। बिल्कुल टेक्स्ट मैसेज अगर आया है तो वो मैसेज उनकी तरफ से होता है ना। 3 मंथ डिप्लोमा पक्का चलेगा ना, कोई दिक्कत नहीं होगा।
चल जाएगा, चल जाएगा, तीन मंथ का चल जाएगा, टेकचंद जी चल जाएगा, बिल्कुल चल जाएगा, कोई इशू नहीं है, ठीक है। और दीपक जी एक बार जाके, दीपक कुमार जी एक बार जाकर आप अपने जो पोस्ट ऑफिस है वहाँ पर संपर्क जरूर कर लीजिएगा और उनसे एक बार बता दीजिएगा कि सर मेरे पास ऐसा ऐसा कॉल आया था, ठीक है। और इसके अलावा और भी बहुत सारे कमेंट है। डीसीए सर्टिफिकेट चल जाएगा, बिल्कुल चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये कुछ कमेंट मैंने आज लिए, आज इसके जवाब आपको दिए, तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इसके अलावा आपके जो भी सवाल है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आपको सर्टिफिकेट की आवश्यकता है, चूँकि यहाँ पर रिजल्ट जो है आ रहे हैं, बहुत स्पीड से आ रहे हैं, बहुत जल्दी जल्दी आ रहे हैं, तो अब आपको इसमें समय भी आपको कम मिल रहा है। जैसे अगर आप यहाँ पर देखें, आज जो रिजल्ट आया इसका वेरिफिकेशन दो सात के पहले पहले करवाना है, दो सात दो हज़ार बाईस के पहले पहले करवाना है, तो आपका समय बहुत कम है। तो अगर इतने कम समय में आपको सर्टिफिकेट की आवश्यकता है तो आप सर्टिफिकेट लेने के लिए हमारा ऐप है Computer Gyan Kendra, उसे जरूर डाउनलोड कीजिएगा। ऐप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।